नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार swadhyayshri में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि ये क्लास हमारी सुबह 9 बजे होती है। किस टाइम होती है? सुबह 9 बजे। और हिंदी की हमारी टॉपिक वाइज क्लास ये चलती है। किसकी? हिंदी की। और टॉपिक चला हुआ है हमारा क्या? आपका sangya. sangya हमने, और sangya में अब तक हमने एक क्लास ली है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं हम अपना टॉपिक sangya. आज का जो टॉपिक है हमारा sangya, हम शुरू करते हैं। आज दूसरी क्लास है, अगर किसी की पहली क्लास छूट गई है तो वो जाइए और पहले वो क्लास देख लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए। sangya के प्रकार कितने बताए थे? पांच, जिसमें से व्यक्तिवाचक sangya हमने कंप्लीट कर ली थी। और आज हम क्या देख रहे हैं? आज हम देखेंगे आपका जातिवाचक sangya. नंबर दो पर हम देखते हैं जातिवाचक sangya. जातिवाचक sangya, ठीक है। जातिवाचक sangya किसे कहते हैं? व्यक्तिवाचक किसी विशिष्ट की पहचान होती थी। क्या होती थी? किसी विशिष्ट की पहचान उसमें कराई जाती थी। लेकिन जिन sangya शब्दों से किसी वस्तु या किसी व्यक्ति की संपूर्ण जाति का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? जातिवाचक sangya कहते हैं। जिन sangya शब्दों से, जिन sangya शब्दों से या जिन शब्दों से, जिन sangya शब्दों से, जिन sangya शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु, किसी व्यक्ति या वस्तु, वस्तु की संपूर्ण जाति का, संपूर्ण जाति का बोध होता है, जाति का बोध होता है, बोध होता है। क्या होता है? जिससे संपूर्ण जाति का बोध होता है उसे कहते हैं, उसे जातिवाचक sangya कहते हैं। क्या कहते हैं? जातिवाचक sangya कहते हैं। जातिवाचक sangya कहते हैं। क्या कहते हैं? जातिवाचक sangya कहते हैं। अब देखिए जातिवाचक sangya किसे कहते हैं, मैं आपको समझाता समझा देता हूं। जैसे जैसे इसे आप लोग थोड़ा समझ जाओगे, एग्जाम्पल देख के थोड़ा सा उदाहरण अगर मैं आपको बता देता हूं उससे आपका क्लियर भी हो जाएगा और आप अच्छे से समझ भी जाएंगे। जैसे अगर मैं बात करूं भाई, बहन, नदी, पहाड़ आदि। क्या हुआ? ये सभी क्या है? ये सभी जातिवाचक sangya है। क्या है? जातिवाचक sangya. देखिए भाई शब्द से हमें किसी विशिष्ट भाई की पहचान नहीं होती। मेरा भाई है, अगर मैं कहूँ मेरा भाई राम है तो मैंने अपने भाई की बात बताई राम की, तो वो विशेष हो गया, एक विशेष व्यक्ति की बात, व्यक्तिवाचक sangya. लेकिन मैंने कहा भाई अच्छा है, भाई का मतलब मैंने किस भाई के बारे में कहा?
वो भाई नहीं <laughs> ठीक है, भाई का मतलब है कि मैंने संपूर्ण भाई जाति के बारे में बताया कि भाई जो होते हैं वो अच्छे होते हैं, बहन सबकी बहन अच्छी होती है, मैंने कहा बहन, ठीक है। मैंने कहा नदी हमें पानी देती है, नदी हमारा जीवन है। क्या नदी हमारा जीवन है? तो क्या नदी, मैंने किसी विशेष नदी की बात की? नहीं, मैंने किसी विशेष नदी की बात नहीं की, मैंने सिर्फ एक विशिष्ट, मैंने एक विशिष्ट नदी की बात नहीं की, मैंने सिर्फ नदियों को कहा कि नदी हमारा जीवन होती है या नदियाँ हमारा जीवन होती है। मैंने ये कहा कि नदी हमारा जीवन होती है, ठीक है ना। तो क्या मैंने विशेष नदी की बात की? नहीं, मैंने संपूर्ण नदी जाति के बारे में आपको बताया है। आप लोग नहीं बता सकते, आप लोग नहीं बता सकते कि मैंने किस नदी के बारे में बात की है। ये आप लोग बिल्कुल भी नहीं बता सकते कि मैंने किस नदी के बारे में बात की। मैंने कहा पहाड़ हमारे प्रहरी होते हैं। क्या होते हैं? पहाड़ हमारे प्रहरी होते हैं। तो क्या आप बता सकते हो कि मैंने किस पहाड़ के बारे में बात की? नहीं बता सकते आप लोग कि मैंने किस पहाड़ के बारे में बात की है। मतलब मैंने कहा हिमालय हमारा प्रहरी है, तो मैंने पहाड़ों में भी एक विशेष पहाड़ के बारे में बताया, किसके? हिमालय के, तो व्यक्तिवाचक। लेकिन जब मैंने कहा पहाड़ हमारे प्रहरी होते हैं, तो मैंने किसी पहाड़ के बारे में नहीं कहा, तो आप लोग ये नहीं बता सकते कि मैंने किस पहाड़ की बात की है। तो ये हो गया जातिवाचक, जो हमें पहाड़ जात, पहाड़ शब्द है संपूर्ण पहाड़ जाति का बोध करा रहा है। जो नदी शब्द है संपूर्ण नदी जाति का हमें बोध करा रहा है। अब देखिए, बात करता हूं आपका जो आपके होते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। और संज्ञा तो हमने खत्म कर ली, जातिवाचक की हम बात कर रहे हैं। जाति के बारे में हम लोग बात करते हैं, व्यक्तिवाचक जातिवाचक, ठीक है ना। बात करता हूं, मैंने कहा है मनुष्य। बताइए जो मनुष्य है ये कैसा शब्द है? क्या ये व्यक्तिवाचक है या जातिवाचक है? बताइए, क्या ये व्यक्तिवाचक है या फिर जातिवाचक है? मैंने कहा आपका नदी। अब बताइए मुझे ये व्यक्तिवाचक है या जातिवाचक है? बताइए ये क्या है? ये आपको पता है क्या है? जातिवाचक। और ये क्या है? मनुष्य। मनुष्य भी जातिवाचक है, क्योंकि मनुष्य शब्द हमें संपूर्ण मनुष्य जाति का बोध कराता है, किसी विशेष मनुष्य की पहचान नहीं कराता, हमें संपूर्ण मनुष्य जाति का ये बोध कराता है। तो मनुष्य क्या है? मनुष्य शब्द एक जातिवाचक शब्द है। कैसा? जातिवाचक शब्द है। अब बात करते हैं हम लोग, मतलब इनकी पहचान की बात करता हूं मैं, ठीक है। जातिवाचक संज्ञा के रूप की बात करता हूं, जातिवाचक संज्ञा की मैं पहचान की बात करता हूं, ठीक है। मैं पहचान लिखूंगा, आप लोग पहचान जाएंगे, पहचान, ठीक है। जातिवाचक संज्ञा की मैं पहचान की बात करता हूं। हमारे सगे संबंधियों के नाम, क्या सगे संबंधी, क्या हमारे संबंधी, क्या हमारे संबंधी, क्या है हमारे संबंधी की अगर बात करता हूं मैं, भाई जो हमारे संबंधी होंगे, संबंधियों के बारे में अगर मैं बात करता हूं, जैसे हमारे रिश्ते होंगे, क्या होंगे, जैसे हमारे रिश्ते हैं भाई बहन, ये हमारे सगे हैं ना, माँ बाप, ये सब क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा है। क्या है, क्या माँ शब्द व्यक्तिवाचक है? क्या पिता शब्द व्यक्तिवाचक है? बताइए, माँ शब्द और पिता शब्द कैसे शब्द है, व्यक्ति या जाति? तो देखिए जो पिता शब्द है वो हमारे सगे है, हमारे सगे संबंधी है, लेकिन ये क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा है। माँ शब्द एक जातिवाचक संज्ञा है, भाई शब्द एक जातिवाचक संज्ञा है, जो हमें संपूर्ण भाई जाति का बोध कराता है, पिता जाति का बोध कराता है, माँ जाति का बोध कराते हैं। ये शब्द क्या है, ये शब्द संपूर्ण एक जाति का बोध कराते हैं। तो कैसे हुए ये, ये जातिवाचक संज्ञा के एग्जाम्पल हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं संबंधियों के हो गए, जो हमारे संबंधी होते हैं वे क्या होते हैं आपके जातिवाचक। जो हमारे बात करता हूं पदों, पद, अगर पद की बात करता हूं, पद क्या है, पद भी हमारे जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है ना। जैसे भाई बहन, आपके पद मतलब वकील, मैं बात करता हूं, ये हो गया, इसको यहीं पे रहने देता हूं मैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूं जातिवाचक संज्ञा की, मैं डायरेक्ट लिखवा देता हूं आपको। पहचान देखिए, भाई हमारे सगे संबंधी हो गए, भाई बहन, भाई बहन, माता पिता, ठीक है, सगे संबंधी हो गए। बात करूं वकील, डॉक्टर, आपका, आपका क्या हो जाएगा, आपका टीचर, क्या हो जाएगा, टीचर, ठीक है ना, शिक्षक, क्या हो जाएंगे, शिक्षक, क्या हो गया, शिक्षक हो गया, क्या हो गया, शिक्षक हो जाता है, क्या हो जाता है, शिक्षक हो जाता है, ठीक है, ठीक है। जैसे शिक्षक, ये क्या हो गए, ये हमारे पद हो गए, ये क्या हो जाते हैं, ये सगे संबंधी हो जाते हैं, ये पद हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, हमारे पद हो जाते हैं। अब बात कर लेता हूं मैं और देख लीजिए, जैसे पशु पक्षियों के नाम, क्या, पशु पक्षियों के नाम, पशु पक्षियों के नाम किसमें आएंगे, जातिवाचक संज्ञा में आएंगे, किसमें, जातिवाचक संज्ञा में आएंगे। जैसे गाय, बैल, तोता, कौवा, आपका चिड़िया, ये सब क्या है, ये हमें संपूर्ण गाय जाति का बोध कराती है, बैल जाति का, तोता जाति का, चिड़िया जाति का हमें क्या कराती है, बोध कराती है, ठीक है। बात करूं मैं आपके, जैसे आपके हो गए क्या, फलों के नाम, क्या हो गए आपके फलों के नाम, फलों के नाम आपका आम, अमरूद, केला आदि। फलों के नाम क्या है? संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं, क्योंकि आम, आम की वैरायटी की बात करता हूं, जैसे मैं बात करूं इलाहाबादी, सॉरी आम का मलिहाबादी आम, क्या मलिहाबादी आम, तो क्या होगा? एक विशेष आम की बात की मैंने, कहा एक अल्फांसो, एक विशेष आम की बात की तो व्यक्तिवाचक। लेकिन आम, अमरूद, केला, ये सब क्या है? ये एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। लेकिन जब इसके अंदर जाऊंगा, जाति की बात करूंगा इनके, जैसे मैं जैसे ही मैं इनके किसी विशेष किस्म की बात करूंगा तो क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक हो जाएगा। ठीक है, क्या हो गया ये आपका हो जाता है ये। अब बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट की, हम लोग बात कर लेते हैं, क्या करते हैं हम नेक्स्ट को समझते हैं और देख लेते हैं अच्छे से। जैसे बात करूं, जैसे भूकंप, बाढ़, क्या भूकंप, बाढ़, भूकंप हो गया, बाढ़ हो गया, प्राकृतिक आपदा जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं? प्राकृतिक आपदा, वर्षा हो गया, चक्रवात आ गया, वर्षा, चक्रवात, तूफान आ गया, ये सब क्या है? तूफान आ गया, ये सब क्या है? ज्वालामुखी फट गया, ज्वालामुखी, ज्वालामुखी जो शब्द है वो जातिवाचक है। क्या है? ज्वालामुखी। क्यों है ज्वालामुखी? आप कहोगे सर ज्वालामुखी किसी विशेष ज्वालामुखी, ज्वालामुखी के नाम है ना अलग अलग के भाई, किसी जैसे हमारे देश में एक नारकोंडम है, एक नारकोंडम है और एक आपका एक और है, नारकोंडम में दूसरा भूल गया क्या नाम है, अभी याद नहीं आ रहा है, मैं बता दूंगा। दो ज्वालामुखी भारत में, दोनों का अलग अलग नाम है। अगर मैं बात करता हूं नारकोंडम ज्वालामुखी फट गया तो जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, लेकिन ज्वालामुखी फट गया जातिवाचक। तो क्या हो गया? ये सभी प्राकृतिक आपदाएं जो है ये सभी क्या होती है? व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण होते हैं। किसके? व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण होते हैं। अब बात करते हैं समूहवाचक संज्ञा की। किसकी? समूहवाचक संज्ञा की। समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। देखिए समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, ठीक है, समूहवाचक संज्ञा। एक बात तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, नोट करके लिखिएगा, नोट। देखिए जयचंदों से देश को खतरा है, जय चंदों से देश को खतरा है, से देश को खतरा है, ठीक है, आगे खतरा है। देखिए यहां जो जयचंद शब्द है ये कैसा है, जयचंद जो शब्द है ये कैसा है, व्यक्तिवाचक की जातिवाचक, बताइए आप लोग। भाई जयचंद तो नाम है किसी का, तो कैसा होना चाहिए, ये आपका व्यक्तिवाचक होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, व्यक्तिवाचक। लेकिन गलत बात है, ये व्यक्तिवाचक नहीं है, ये जातिवाचक है, जातिवाचक। क्यों? क्योंकि जयचंदों को देश से खतरा है। भाई जयचंदों नहीं, जयचंदों से देश को खतरा है, जयचंदों से देश को खतरा है। ये जयचंद जो शब्द है ये देश के गद्दारों से संबंधित करता है, तो गद्दारों की एक जाति जयचंद से संबंधित हो गई है ना भाई। जयचंद ने देश के साथ गद्दारी की थी तराइन के युद्ध में, तो क्या हो गया, जयचंदों से देश को खतरा है। तो यहाँ जो जयचंद शब्द है ये किसी व्यक्ति की पहचान ना कराकर ये पहचान कराता है किसकी, किसी किसी जाति की, गद्दारों की जाति की पहचान कराता है। तो इसको ध्यान रख लेना, इन बातों को, ठीक है ना, इन बातों को ध्यान रख लेना, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग क्या आपका समूहवाचक संज्ञा की। किसकी बात करते हैं? समूहवाचक संज्ञा की हम लोग बात कर लेते हैं। समूहवाचक संज्ञा, वे संज्ञा शब्द, वे संज्ञा शब्द जो हमें किसी वस्तु की, किसी व्यक्ति या किसी वस्तु के समूह का बोध कराते हैं, वे शब्द, वे शब्द जो किसी व्यक्ति या किसी व्यक्ति या वस्तु के, किसी व्यक्ति या वस्तु के वस्तु के समूह का बोध कराते हैं। किसका? समूह का बोध कराते हैं। वे संज्ञा शब्द जो हमें किसी व्यक्ति या फिर वस्तु के, किसी व्यक्ति या फिर वस्तु के समूह का बोध कराते हैं। किसका? समूह का बोध कराते हैं। क्या कहलाते हैं? समूहवाचक संज्ञा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? समूहवाचक संज्ञा कहलाते हैं। समूहवाचक संज्ञा कहलाते हैं। ऐसे शब्द जो किसी व्यक्ति या किसी वस्तु की संपूर्ण समूह का बोध कराते हैं समूहवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे की बात करता हूं, अब आपको समझ में आ जाएगा यहां से। जैसे भाई एक समूह की बात करता हूं, एक होती है जाति, एक होती है समूह, दोनों में डिफरेंस कराऊंगा आपको, यहां पे आप समझ जाओगे। जैसे अगर मैं बात करता हूं गिरोह, क्या हो गया? गिरोह। गिरोह क्या होता है? एक झुंड होता है, एक समूह होती है। भीड़, सभा, सभा, समिति, सभा, समिति, क्या हो गया? भीड़। क्या होगी? भीड़। क्या हो गई? भीड़। क्या हो गई? भीड़। ठीक है, बात करते हैं आपका, और देख लीजिए, और बता देता हूं, चाबी का गुच्छा। क्या? चाबी का गुच्छा। क्या? चाबी का गुच्छा। अब देखिए गिरोह, गिरोह की अगर बात करता हूं, जो गिरोह है ये कैसा शब्द है? आप कहोगे सर ये गिरोह की जाति का नहीं, जाति नहीं है ये। ये गिरोह का मतलब होता है एक समूह। भाई गिरोह किसका गिरोह? बदमाशियों का गिरोह, बदमाशों का गिरोह, बिल्कुल सही, ठीक है ना। ऐसे होता है ना कि गिरोह, गिरोह ने वहां पर वहां गिरोह पकड़ लिया पूरा, तो बदमाशों का गिरोह अर्थात बदमाशों का एक समूह। बात करता हूं सभा, ऐसी स्थान जहां पर लोग वार्त वार्तालाप कर रहे हो किसी बात विशेष को लेकर, सभा कहलाती है, समिति कहलाती है। भीड़, लोगों का समूह, लोगों का समूह क्या कहलाता है? भीड़ कहलाता है। चाबी का गुच्छा, भाई एक चाबी का गुच्छा क्या है? चाबियों का समूह है। क्या है? चाबियों का समूह है। कुंज, क्या? पुंज, पुंज, सॉरी पुंज, पुंज, पुंज को क्या कहते हैं? पुंज क्या होता है? पुंज, पुंज की बात करता हूं, पुंज होता है किरण का समूह। जो सूरज की किरण आती है उनके समूह को क्या कहते हैं? पुंज कहते हैं। क्या कहते हैं? पुंज कहते हैं, ठीक है ना। बात करूं मंडल, क्या? मंडल, ठीक है, क्या होगा? मंडल, मंडल, ठीक है ना, क्या होगा? मंडल। तो ये सब क्या है? ये समूह की पहचान कराते हैं, ना कि किसी जाति की पहचान कराते हैं। किसकी पहचान कराते हैं? ये समूह की पहचान कराते हैं। एक मिनट के लिए बस दोस्तों।